हेलो एवरीवन, मैं हूँ सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से हम C प्रोग्राम को Notepad में कर सकते हैं और उसको फिर कमांड प्रमोट में कंपाइल कर सकते हैं। तो सबसे पहले करना क्या होगा आप लोग को कि यहाँ पे देखिए जो मीन जी डब्ल्यू है ये आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। ये इंस्टॉल करके मैं नहीं बता रहा हूँ, इंस्टॉल करना बहुत ही ईजी है, आप इसको डाउनलोड करिएगा और इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद में आप सी ड्राइव में देखिएगा, सी ड्राइव में यहाँ पे एक फोल्डर बन जाएगा। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से एम I N G W. अब इस फोल्डर के अंदर जाइएगा, इस फोल्डर के अंदर में एक आपको बिन नाम का फोल्डर मिलेगा, आप यहाँ जाइएगा और उसके बाद में इसको आप सेलेक्ट करिएगा, कॉपी करिएगा इस तरह से। कॉपी करने के बाद में यहाँ पे टाइप here to search दिख रहा होगा, है ना, तो आप यहाँ पे जाइएगा और यहाँ पे आप ई एन लिखिएगा, या फिर मैं सीधा शब्द में आपको कहूँ तो आपको इन्वायरमेंट वेरिएबल में जाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे edit the system environment variable दिख रहा होगा, यहाँ पे आप क्लिक करिएगा और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पे इन्वायरमेंट वेरिएबल आपको दिख रहा होगा, आप यहाँ पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में फिर यहाँ पे देखिए एडिट का ऑप्शन आएगा, नीचे में सिस्टम वेरिएबल जो दिया हुआ है इसके नीचे में यहाँ पे एडिट लिखा हुआ है, यहाँ क्लिक करिएगा। सॉरी एक मिनट, पहले पाथ को सेलेक्ट करिएगा, ये देखिए पाथ, और उसके बाद में एडिट में क्लिक करिएगा तो कुछ इस प्रकार से आपको देखने मिलेगा। उसके बाद आप न्यू में क्लिक करिएगा और फिर वो पाथ को आप पेस्ट कर दीजिएगा। मेरा यहाँ पे देखिए पहले से किया हुआ है C colon slash M G W slash bin, इसीलिए मैं नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद ओके कर दीजिएगा, फिर ओके कर दीजिएगा और फिर ओके कर दीजिएगा। इतना काम आपको करना होगा, ठीक है ना। उसके बाद सिंपल अभी मैं क्या करने वाला हूँ, देखिए यहाँ पे मैं जा रहा हूँ N O T E notepad open कर रहा हूँ। ये Notepad मैंने ओपन किया और उसके बाद मैं इसको सेव करूंगा। तो मैं यहाँ सेव या सेव एज फर्स्ट टाइम अगर सेव करते हैं तो दोनों में से कोई भी चीज यूज कर सकते हैं। डेस्कटॉप में मेरा एक फोल्डर है प्रोग्राम नाम का, यहाँ पे मैं इसको सेव कर रहा हूँ। यहाँ पे इसका नाम मैं दे देता हूँ हेलो डॉट सी, ठीक है। और उसके बाद में सी, सी प्रोग्राम का एक्सटेंशन होता है डॉट सी, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने डॉट सी लिखा है। और उसके बाद मैं यहाँ पे सेव कर दूंगा और सेव करने के बाद अब मैं यहाँ पे प्रोग्राम लिख रहा हूँ। तो सबसे पहले क्या लिखना होगा हम लोगों को, हैच इंक्लूड, उसके बाद यहाँ पे हम लोग लिखेंगे S T D O dot H मतलब कि हम लोग अपना हेडर फ़ाइल को इंक्लूड किए। उसके बाद यहाँ पे मेन फ़ंक्शन तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ I N T main then bracket open close फिर कर्ली ब्रैकेट एंड then यहाँ पे प्रिंट करवाना है तो प्रिंट करवाने के लिए प्रिंट एफ़ फ़ंक्शन का यूज़ करना होता है तो यहाँ पे मैंने लिखा print F and then hello उसके बाद में यहाँ पे मैंने लिखा वर्ल्ड। उसके बाद स्टेटमेंट को बंद मतलब खत्म करना है तो उसके लिए टर्मिनेटर साइन देना होता है, कुछ इस प्रकार से हम लोग को लिखना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग एंटी लिए है डाटा टाइप हमारा, तो यहाँ पे हम लोग को रिटर्न ज़ीरो लिखना अनिवार्य रहेगा। और उसके बाद कर्ली ब्रैकेट को बंद कर देंगे और उसके बाद इसको मैं फिर सेव कर दे रहा हूँ, ठीक है ना एक बार। तो इसको मैंने एक बार और सेव कर दिया क्योंकि फ़र्स्ट टाइम जब इस फ़ाइल को मैं सेव कर रहा था एट that time हम लोग कोड नहीं लिखे थे, तो कोड लिखने के बाद में फिर से मैं सेव बटन में क्लिक किया। अब ये मेरा प्रोग्राम फ़ाइल सेव हो गया है। और अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे देखिए प्रोग्राम वाला फोल्डर में मेरा ये सी वाला फ़ाइल है, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये सी फ़ाइल बन गया है। अब क्या करना होगा, अब हम लोग जाएँगे सी, देखिए यहाँ से मैं नहीं जाऊँगा, सॉरी, यहाँ से भी डायरेक्ट यहाँ पे ये जो फोल्डर है ना प्रोग्राम वाला फोल्डर, यहाँ ऊपर में जाइएगा और यहाँ पे आप सी एम डी लिखिएगा और इंटर मारिएगा। तो जैसे ही आप सी एम डी लिख के इंटर मारेंगे ना तो ये जो पाथ है आपको कहाँ मिल जाएगा, कमांड प्रमोट में मिल जाएगा। अब ये फाइल को, सी वाला फाइल को रन करने के लिए हम लोगों को कमांड प्रमोट में आना पड़ेगा, है ना, क्योंकि हम लोग और कोई सॉफ्टवेयर यूज नहीं कर रहे हैं, हम लोग तो सिर्फ उसका कंपाइलर को इंस्टॉल किए और उसके बाद हम लोग डायरेक्ट Notepad ओपन किए, प्रोग्राम लिखे, डॉट सी फ़ाइल करके एक सी फ़ाइल बना लिए हम लोग, और अब हम लोग आ गए कंपाइलर एक कम, कमांड प्रमोट में। अब कमांड प्रमोट में रन करने के लिए मेरे को यहाँ लिखना होगा जी सी सी और उसके बाद फाइल का नाम, फाइल का नाम क्या है हमारा, देखिए हेलो, तो यहाँ मैं लिखूँगा H E L L O hello dot C और उसके बाद इंटर। तो देखिए अब यहाँ पे एक ए डॉट ई एक्स सी वाला फाइल बन गया है हमारा। अब इसको हम लोग रन करेंगे तो आउटपुट दिखेगा। तो इसको रन करने के लिए यहाँ मेरे को लिखना होगा ए डॉट ई एक्स ई और इंटर। तो देखिए हेलो वर्ल्ड दिख रहा है, ठीक है। अब देखिए बाय डिफॉल्ट ये A dot E X E file बन जाता है, मगर अगर आप जो ई एक्स ई फाइल का नेमिंग आप अपने इच्छा अनुसार करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, मैं फिर से इसको रन कर रहा हूँ G C C then the name of our file hello and then फिर आप यहाँ पे स्लैश ओ लिख दीजिएगा और उसके बाद में यहाँ पे एक नाम दे दीजिए, जैसे मैं यहाँ पे नाम दे दे रहा हूँ हेलो डॉट ई एक्स सी। तो अभी जो ई एक्स सी फाइल बनेगा उसका नाम ए ना हो करके हेलो डॉट ई एक्स सी होगा।
ठीक है, तो यहाँ पे मेरे को एरर देखने को मिल रहा है। सिंपल सा एरर क्यों देखने को मिला है, कॉमन सा बात है कि यहाँ पे हम लोगों को फाइल नेम के साथ एक्सटेंशन भी तो देना होगा ना, हेलो डॉट सी। ठीक है, अब दोबारा से अगर मैं इसको रन करूं तो देखिए आप कोई भी एरर देखने को नहीं मिला। और हेलो डॉट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, फोल्डर भी दिख रहा होगा, हेलो नाम का एक exe file बन गया है। और अब इसको रन करके देख लेते हैं हम लोग, hello dot E X C and then enter. तो हेलो वर्ल्ड यहाँ पे देखिए डिस्प्ले हो रहा है। तो I hope कि आप सबको समझ में आ गया होगा। अगर हम चाहे तो Notepad यूज करके भी सी प्लस प्लस का प्रोग्राम लिख सकते हैं। ठीक है, यही चीज आप Notepad प्लस प्लस में भी कर सकते हैं। ठीक है, तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।